हेलो एवरीवन, आज है 12 october और हम कर रहे होंगे indian express के news analysis. नाउ आप चाहें तो मुझे मेरे सोशल मीडिया पे फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। So the person in news, तो इनका नाम है मल्लिकार्जुन खड़गे, मल्लिकार्जुन खड़गे, और ये हैं इंडियन नेशनल कांग्रेस के होने वाले प्रेसिडेंट, एक्चुअली हो चुके हैं, ठीक है। इलेक्शन हुए थे, आपको पता ही होगा, इलेक्शन में दो जने खड़े हुए थे, एक डॉक्टर शशि थरूर, ठीक है, और दूसरे ये। अब इन, अब ये जीते हैं, ये सिक्स, इनको 60 साल हो गए हैं पॉलिटिक्स में, स्पेशली कांग्रेस में। इन्होंने आज तक कांग्रेस को ही सर्व किया है और इनको 60 साल हो गए हैं। और इंडियन नेशनल कांग्रेस को 24 साल बाद कोई अब जाकर, अब जाकर 24 साल बाद कोई एक नॉन गांधीयन प्रेसिडेंट मिला है। यस, नॉन गांधीयन प्रेसिडेंट। पहले राजीव गांधी, उसके बाद सोनिया गांधी, उसके बाद राहुल गांधी और उसके बाद फिर से सोनिया गांधी, ठीक है। तो यही इनकी फैमिली चल रही थी। राहुल गांधी थे, उसके बाद सोनिया गांधी आई। अब वो क्यों? क्योंकि ये एलिगेशन लगाए गए राहुल गांधी पे कि उनका जो लीडरशिप है वो उतनी अच्छी नहीं है। सोनिया गांधी जब तक थी तब तक मनमोहन सिंह की सरकार थी, सब चल रहा था, बट जब से राहुल गांधी बने हैं तब से देखा जा रहा है कि एक डिक्लाइन आया है कांग्रेस के ग्राफ में। कांग्रेस लगभग लगभग सभी इलेक्शंस हार रही है, अभी तक कोई कांग्रेस इलेक्शन नहीं जीती जब से राहुल गांधी लीडर बने। तो उसके बाद से उन्होंने फिर से सोनिया गांधी को ही दे दी थी विदाउट एनी इलेक्शंस। मतलब दु-, ए, एक ये कहा जाता है कि इंडिया की सबसे ज़्यादा कह सकते हैं डेमोक्रेटिक पार्टी, हाँ डेमोक्रेटिक मतलब हमारी डेमोक्रेसी में इलेक्शन लड़ने से पहले ये अपने अंदर इलेक्शन लड़ा करती थी कि कौन सा किस पद के लिए उम्मीदवार होगा, ठीक है। तो एक ऐसी पार्टी जो एक फैमिली की पार्टी बनकर रह गई। अब ये मल्लिकार्जुन खड़गे आए हैं, इन पर भी यही एलिगेशन है कि ये गांधी फैमिली के, ये गांधी फैमिली के काफ़ी क्लोज हैं और उनके काइंड ऑफ पपेट हैं, ठीक है, गांधी फैमिली के काइंड ऑफ पपेट बनकर रहेंगे। बट इनका कहना है कि ये रिफॉर्म्स लाएंगे और रिवाइव करवाएंगे कांग्रेस को, तो ठीक है, अगर ऐसा ये करते हैं देन वेल एंड गुड। तो इनके जो अपोजिट खड़े थे वो थे डॉक्टर थरूर, ठीक है। डॉक्टर शशि थरूर बहुत ज़्यादा एक कह सकते हैं इंटेलिजेंट और ग्रेट माइंड पर्सनैलिटी है, ठीक है। उन्होंने बचपन से ही बुक्स लिखना शुरू कर दिया था और हार्वर्ड, ऑक्सफोर्ड, स्टैनफोर्ड, बॉस्टन ऐसी बड़ी-बड़ी यूनिवर्सिटीज़ में, कैम्ब्रिज ऐसी यूनिवर्सिटीज़ में उनके लेक्चर्स होते हैं, ठीक है। जब वो बोलते हैं ना तो उनके स्टेटमेंट्स न्यूज़पेपर्स में आते हैं। वो उनके सामने खड़े थे, बट उनकी टीम की तरफ से एलिगेशन ये है कि यूपी में कुछ गड़बड़ हुई है। यूपी में क्या गड़बड़ हुई है? यूपी में जो लोग थे ही नहीं, जो लोग वहाँ इलेक्शन के टाइम पर मौजूद ही नहीं थे, उन लोगों के वोट डले हैं कैसे। और दूसरी चीज़ ये कि एक प्रॉपर सिस्टम नहीं था कि कौन वोट देगा और कौन नहीं, मतलब किसको वोट देना है, क्या क्राइटेरिया है, एलिजिबिलिटी का है कांग्रेस में, क्योंकि कांग्रेस एक इंडिया की सबसे सेकंड नंबर की, इंडिया की सेकंड नंबर की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है। इतनी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है वो, आई थिंक वर्ल्ड में फिफ्थ और सिक्स्थ नंबर पे आती है कांग्रेस, इंडियन नेशनल कांग्रेस, ठीक है। तो एक ऐसी पार्टी में क्या सभी वोट देंगे? मतलब कई लाखों हैं, क्या वो सभी देंगे? नहीं, कुछ गिने चुने थे। अब वो कौन थे ये थोड़ा सा क्लियर नहीं था। एक तो इस पे एलिगेशन लगाए डॉक्टर शशि थरूर ने, और दूसरा सबको दिख ही रहा है कि कहीं ना कहीं अगर ऐसा वाकई में हुआ है तो वो इसीलिए हुआ है कि अगर नॉन गांधीयन प्रेसिडेंट बन रहा है तो गांधी की हेजिमनी जो है, वो जो उनकी हेजिमनी है उसको ठेस ना पहुंचे, इस बात को ध्यान रखते हुए इलेक्शन कराए हैं। इनसे पहले जो डॉक्टर शशि थरूर के जो ओपोनेंट थे वो थे कौन? अशोक गहलोत, जो कि कहाँ राजस्थान के क्या हैं, सीएम, वो भी गांधी फैमिली के बड़े क्लोज हैं, ठीक है। और इनका कोई वो नहीं था कि करेंगे इलेक्शन लड़ेंगे, वो तो एंड टाइम पर इनको खड़ा कर दिया गया, तो कहीं ना कहीं शायद इसीलिए इनको बड़ा सोच समझ के खड़ा करा गया, ठीक है। और एक गांधी इसके थोड़े क्लोज भी थे, तो कहीं ना कहीं इनका था कि हाँ ये बनेंगे। 24 साल बाद कांग्रेस को एक नॉन गांधीयन प्रेसिडेंट मिला है, ठीक है। 89% वोट के साथ ये जीते हैं, 89% वोट के साथ। तो कहा जा रहा है कहीं ना कहीं गांधीज की इनके ऊपर थी, गांधीज ने इन्फ्लुएंस करा लोगों को इन, इन्हीं को वोट करने के लिए। और दूसरी चीज़, दूसरी चीज़ थी कि यूपी में धांधली हुई है कि <clears throat> कई जो लखनऊ में कई लोग जहाँ जो गए ही नहीं है वोट देने, उनके वोट भी पड़े हैं, तो ऐसा कैसे हो सकता है? But at the end doctor Shashi Tharoor ने अपने ट्वीट के थ्रू, अपने ट्वीट के थ्रू इनको बधाई दी है और कहा है कि उम्मीद करता हूँ ये अच्छे से काम करेंगे और जो भी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी मुझे देंगे। और यही लाइन राहुल गांधी ने भी कही है, राहुल गांधी से भी यही पूछा गया, डॉक्टर शशि थरूर से भी पूछा गया कि अब आपकी रोल्स और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या हैं इंडियन नेशनल कांग्रेस में, तो दोनों ने ही सिमिलर सा जवाब दिया, जो भी हमारे पार्टी प्रेसिडेंट माने मल्लिकार्जुन, सॉरी मल्लिकार्जुन खड़गे, जो भी ये बताएंगे वही हमारे रोल्स होंगे, ठीक है। और देखो बाकी चीज़ों को पॉलिटिक्स को साइड रखते हुए अगर इंडिया के एस्पेक्ट पे देखें तो ये बहुत बढ़िया स्टेप है, हमारी डेमोक्रेसी के लिए बहुत अच्छा है। पार्टीज़ कैसी भी हो कैसी भी ना हो, बट एक ही पार्टी का अगर दबदबा होता है तो वो हमारी डेमोक्रेसी के लिए प्रॉब्लम है। जो इस टाइम बीजेपी के पास पूरी की पूरी कह सकते हैं एक वोट बैंक पड़ा है, उसको अगर कोई चैलेंज कर सकता है ना आज के टाइम पे, तो वो इंडियन नेशनल कांग्रेस है, ठीक है। अब बात करें आम आदमी पार्टी और टीएमसी तृणमूल कांग्रेस की, तो अभी ये सिर्फ रीजनल पार्टीज हैं। हालांकि आम आदमी पार्टी पंजाब में जीत के थोड़ा रीजनल से बाहर निकली है, गुजरात में वो अच्छा काम कर रही है, गोवा में उसके पास काफ़ी अच्छी सीट्स गई हैं अभी, तो काम वो वहाँ भी अच्छा कर रही है। तृणमूल कांग्रेस तो थोड़ा सा देखो नॉर्थ ईस्ट की तरफ ही रह जाती है, बंगाली पार्टी है, पर स्ट्रॉन्ग पार्टी है तृणमूल कांग्रेस भी। तो ये आम आदमी पार्टी और तृणमूल कांग्रेस ये बीजेपी को टक्कर दे सकते हैं, but for now only Indian National Congress ही है, एक ये ओपोजिशन ही है जो अपने रोल अच्छे से प्ले कर सकती है। तो देखते हैं अब आगे क्या होगा। और हाँ, next move on to the topic. Before moving on to the topic, मेरा आपसे एक क्वेश्चन है और आप सभी comment सेक्शन में इसका जवाब दीजिएगा। सही आंसर आपको मिलेगा वीडियो के एंड में, तो बनी रहिएगा। This year IAF is celebrating its dash anniversary. Means इस साल जो इंडियन एयरफोर्स है हमारी, वो अपनी कौन सी एनिवर्सरी सेलिब्रेट कर रही है? हंड्रेड, नाइन्टीएथ, फिफ्टीएथ और वन फिफ्टीएथ। तो comment करके बताइएगा सही आंसर, वरना आंसर है वीडियो के एंड में। Thank you. So now शुरू करते हैं आज की पहली news से। तो पहली news काफ़ी कह सकते हैं नेगेटिव news है, that rupees falls to record 83.02%, sorry sorry at 83.02। Now it's a rate with USD, ठीक है, यूएस डॉलर। नाउ हुआ क्या है, अभी ऑलरेडी रुपी अपने ऑल टाइम लो पर था, कितने, 82.06 पर, ठीक है, और अब देखा गया है कि उसमें 66 पैसे की और इंक्रीज आई है और अब वो हो गया है 83.02। तो इसके रीजंस क्या हैं, ठीक है, हमें सीधे रीजंस पे डिस्कस करना चाहिए। इसके रीजंस दो हैं। पहला रीज़न तो है कॉन्फ्लिक्ट जो चल रही है, मेनली रशिया यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट जो है वो इसका एक रीज़न है। क्यों? क्योंकि जो इन्वेस्टर्स हैं ना वो रिस्क नहीं उठा रहे हैं, वो रिस्क नहीं उठा रहे हैं, वो जो अनसर्टेनिटी अधिकतर मार्केट्स में चल रही है उसमें वो रिस्क नहीं उठा रहे हैं, और ख़ास करके एशिया में, ठीक है ना, तो उसमें वो रिस्क नहीं उठा रहे हैं और वो ज़्यादा से ज़्यादा यूएस डॉलर में ही इन्वेस्ट कर रहे हैं। दैट डजेंट मीन्स कि वो इंडिया से अपना जो अ, उनका इन्वेस्टमेंट है उसको निकाल रहे हैं, नहीं, वो डिसइन्वेस्टमेंट नहीं कर रहे हैं, वो यूएस डॉलर में इन्वेस्ट कर रहे हैं, जिसकी वजह से यूएस डॉलर बढ़ रहा है। तो कहीं ना कहीं जो हमारी फाइनेंस मिनिस्टर ने भी इस बात को डिस्कस किया था that rupee is not falling, US dollar is increasing, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं यही रीज़न है कि वो यूएस डॉलर में जो एक स्टेबल मार्केट उनको अभी दिखाई दे रहा है वो उसमें इन्वेस्ट कर रहे हैं, कल कोई और सा दिखाई देगा तो उसमें करेंगे। नाउ पहला रीज़न तो यही है, और जो दूसरा रीज़न है वो है पॉलिसीज़ ऑफ डेवलप्ड कंट्रीज़ की। मतलब देखो अभी जितनी भी डेवलप्ड कंट्रीज़ है ना, या तो उनकी करेंसी पे बुरा हाल है, या फिर उनके रिजर्व्स ख़त्म हो गए हैं, या फिर आ, कुछ भी उनकी जो इकोनॉमी डूब रही है वो उनकी परफॉर्मिंग ख़राब हो रही है। जैसे जर्मनी की अगर हम बात करें, जर्मनी जो कि सबसे बड़ी इकोनॉमी है यूरोप की, ठीक है, यूरोप की, यूरोपियन यूनियन की, वो उस टाइम पर बहुत ज़्यादा क्रैश करती दिखाई दे रही है। ऐसे ही अगर यूके की करेंसी की बात करें, वो भी बहुत ज़्यादा क्रैश कर रही है। तो इन सब चीज़ों की वजह से ना इनकी जो क्या पॉलिसीज़ हैं, जो फिस्कल पॉलिसीज़ हैं इनकी, वो प्रॉब्लमेटिक हैं। किनके लिए? अंडर डेवलप्ड, डेवलपिंग और जो वल्नरेबल कंट्रीज़ हैं, इन कंट्रीज़ के लिए, इन डेवलप्ड कंट्रीज़ की, जो इन डेवलप्ड कंट्रीज़ की जो फिस्कल पॉलिसीज़ है, देखो अब ये यूके है, जर्मनी है, ये कॉलोनियल पावर रही हैं एक टाइम पर, तो अब जो इनका लूटा हुआ पैसा था ना वो धीरे धीरे ख़त्म हो रहा है। तो अब ये ऐसे स्टेप्स ले रही हैं जिसकी वजह से जो अंडर डेवलप्ड, डेवलपिंग कंट्रीज़ और वल्नरेबल कंट्रीज़, वल्नरेबल कंट्रीज़ सबसे ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक है, ठीक है, इन पर असर पड़ रहा है। तो कहीं ना कहीं इंडिया भी, क्योंकि देखो डेवलपिंग कंट्री है, तो इस पर भी फ़र्क पड़ रहा है इनकी फिस्कल पॉलिसीज़ की वजह से, ठीक है। तो ये तो थे इसके दो रीजंस, ठीक है, डेवलपिंग डेवलप्ड कंट्रीज़ की फिस्कल पॉलिसीज़। नाउ एक पॉइंट इसमें और है, imported inflation is now a worry. हमें पता है कि जो इंडिया का जो ट्रेड है वो डेफिसिट में है। क्या ट्रेड डेफिसिट में है, माने इसका क्या मतलब है? तो हम इंपोर्ट ज़्यादा करते हैं, हम क्या करते हैं, इंपोर्ट ज़्यादा करते हैं विद रिस्पेक्ट टू एक्सपोर्ट। हम इंपोर्ट ज़्यादा करते हैं विद रिस्पेक्ट टू एक्सपोर्ट। तो इस वजह से हमारा ऑलरेडी जो इम्पोर्टेड है, देखो ये लिखा ना इम्पोर्टेड, तो जो हमारा ऑलरेडी इम्पोर्ट है, हमारा इम्पोर्ट वो कई ज़्यादा है, ठीक है। तो इस वजह से हमारा जो इन्फ्लेशन रहेगा, क्योंकि देखो जैसे जैसे हमारा डेफिसिट बढ़ेगा हमारे फॉरेक्स कम होंगे, ठीक है, फॉरेक्स कम होंगे या हमारे ऊपर लोन ज़्यादा बढ़ेगा, तो कहीं ना कहीं इन्फ्लेशन वो बढ़ती चली जाएगी। सो एक ये इशू भी आता है इन्फ्लेशन का। तो यहाँ पर यही डिस्कशन था। Now the next news which is a positive news. तो हुआ क्या है रिसेंटली, रिसेंटली एक डिफेंस एक्सपो हुआ था गुजरात में, गांधीनगर में, स्पेसिफिकली डिफेंस एक्सपो हुआ था गांधीनगर गुजरात में। तो यहाँ पे जो हमारे डिफेंस मिनिस्टर हैं राजनाथ सिंह, उन्होंने कुछ स्टेटमेंट्स दी हैं, कुछ बातें बताई हैं किसके ऊपर, एक तो सप्लाई ऑफ इंडियन वेपन्स के ऊपर, सप्लाई ऑफ इंडियन वेपन्स के ऊपर, और इन्होंने बताया है टेरर, तीन चीज़ें बताई हैं, टेरर, ड्रग्स और पायरेसी, टेरर, ड्रग्स और पायरेसी। ना हम इस पर डिस्कस करेंगे ये तीनों क्या प्रॉब्लम है, क्या प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं, क्या हर्डल्स हैं, क्या चैलेंजेस हैं इंडिया को लेकर, और सप्लाई ऑफ वेपन्स पे क्या स्टांस है अब इंडिया का, ठीक है, और उनकी क्या स्टेटमेंट है। Now I O R Indian Ocean region. अब ये कुछ नहीं है, नाम से पता चल रहा है इंडियन ओशन का जो रीजन है। बेसिकली इसमें कौन कौन सी कंट्री आती हैं? इसमें इंडिया आती है, पाकिस्तान आती है, ठीक है, अफ्रीकन कंट्रीज आती हैं कई सारी, फिर मालदीव्स आती है, मॉरिशियस आती है, ठीक है, श्रीलंका है, बांग्लादेश, वियतनाम, बर्मा, इंडोनेशिया। सो ये सारी कंट्रीज जो अब देखो इसको ना आई ओ आर को इंडो पैसिफिक से इसको कंपेयर मत करना। Indo Pacific is another thing. Indo Pacific में रशिया भी इंक्लूड हो जाता है, अफ्रीका काफ़ी एंड तक अफ्रीका वो भी इंक्लूड होता है, इंडो पैसिफिक में जापान भी इंक्लूड होता है, सारे आसियान कंट्रीज इंक्लूड होती हैं, ठीक है, यहाँ तक कि यूनाइटेड स्टेट्स तक पैसिफिक ओशन है तो वो सब इंक्लूड होता है। यहाँ पे सिर्फ बात हो रही है इंडियन ओशन के रीजन की, ठीक है, इंडियन ओशन के रीजन की। तो यहाँ पे इन्होंने तीन प्रॉब्लम राइज करी हैं जो इस टाइम पर आई ओ आर में जो मैंने कंट्रीज़ के यहाँ नाम बताया ये फेस कर रही हैं। वो प्रॉब्लम्स क्या हैं? एक तो टेररिज्म, एक नारकोटिक्स और एक फिशिंग, जिसको हम पायरेसी भी बोल सकते हैं। फिशिंग बेसिकली जो अनरेगुलेटेड फिशिंग करते हैं, जो लॉज नहीं मानते हैं, जो जिनको अपना ज्यूरिसडिक्शन नहीं पता कि यहाँ से यहाँ तक हमें करनी है, जो गवर्नमेंट के रूल्स सेट हैं, ठीक है, वो होती है। अब नाउ इसमें इन्होंने क्या प्रॉब्लम राइज करी है? एक तो टेररिज्म, एक नारकोटिक्स और एक फिशिंग। ये तीनों जब हम बात करते हैं इंडियन ओशन के रीजन की तो उसमें ये तीनों इग्नोर नहीं किए जा सकते और इनको टैकल डाउन करना बहुत ज़रूरी है। उन्होंने साथ में जो देखो कुछ टाइम पहले आत्मनिर्भर भारत के अंडर ये वाली बात कही थी ए, इंडिया ने, डिफेंस मिनिस्ट्री ने, कि ये वाली बात आ रही है कि हम किससे वेपन्स लें, हम रशिया से लें, यूएस से लें, हम किससे वेपन्स लें। तो हम अब किसी से वेपन्स नहीं लेंगे, हम अपने वेपन्स खुद बनाएंगे। अब इसमें कई सारी रिपोर्ट्स आई निकल कर, कई सारी वेस्टर्न रिपोर्ट्स थी, कई सारी जो मीडिया आउटलेट्स थे उन्होंने इस बात को कवर किया क्या कि जो इंडिया की ज़िद है ना ये कि हम इंपोर्ट नहीं करेंगे वेपन्स को और हम खुद से मैन्युफैक्चर करेंगे, तो ये वाली ज़िद इनको भारी पड़ेगी क्योंकि आने वाले कुछ टाइम में इनके पास वेपन शॉर्ट हो जाएगा। तो अभी वो सिचुएशन तो नहीं है, बट साफ दिख रहा है कि ऐसा कुछ नहीं होने वाला जो वेपन शॉर्ट की बात करी गई है, क्योंकि गवर्नमेंट बहुत सारे वेपन्स ऑलरेडी बना चुकी है। आप आई एन एस अरिहंत को देखो, विक्रांत को देखो, ठीक है, इसके अलावा कुछ मिसाइल्स बनाई हैं। इनफैक्ट टाटा ने तो कई सारे आर्मी के लिए मोटर व्हीकल्स और बनाए हैं, ठीक है, मिसाइल सेट व्हीकल्स बनाए हैं, ठीक है, एयरक्राफ्ट्स हमने अभी कुछ टाइम पहले बनाए थे, ड्रोन्स हम बना रहे हैं। अभी रिसेंटली एक ड्रोन हमने बनाया है जो कि एक, आ, एक ह्यूमन बॉडी को लेकर उड़ सकता है, ठीक है। और नाउ अब ये बात किस में कर रहे हैं, अब ये बात कर रहे हैं इंडियन ओशन में। तो India was ready to supply missiles and weapon system to friendly countries in the region. तो स्पेसिफिकली ये आई ओ आर के जो और रीजन्स हैं, जो आईओआर के रीजन्स हैं, उनकी जो कंट्रीज़ हैं उनको वेपन सप्लाई करने की बात कर रहे हैं, उनको वेपन सप्लाई करने की बात कर रहे हैं। और देखो इन्होंने यहाँ पे क्यों कहा फ्रेंडली कंट्रीज़, क्या इंडिया की कोई अनफ्रेंडली कंट्री भी है? तो देखो कहीं ना कहीं चाइना है और पाकिस्तान है, इनको छोड़कर, इनको छोड़कर अब चाइना तो आईओआर में आता नहीं है, पाकिस्तान आता है। एक तो इन्होंने पाकिस्तान की बात करी है और एक इन्होंने बात करी है बर्मा की। किसकी? बर्मा माने म्यांमार की। म्यांमार की बात करी है इन्होंने क्योंकि वो एक ना डिक्टेटर कंट्री है, वहाँ मिलिट्री कू हो रखा है, डेमोक्रेसी ख़त्म है। तो इन सब फैक्टर्स को देखते हुए वर्ल्ड स्टेज पर इंडिया की इमेज गलत जाएगी अगर हम म्यांमार को क्या वेपन्स सप्लाई करते हैं, ठीक है, अगर हम उसको वेपन सप्लाई करते हैं। नाउ इसमें एक नेक्स्ट चीज़ इन्होंने ये कही है कि जो तीन इशू हैं, एक तो पायरेसी का इशू, एक ड्रग, ड्रग ट्रैफिकिंग का माने नारकोटिक्स का, और तीसरा गन रनिंग, ठीक है। ये गन रनिंग माने मतलब, अ, टेररिज्म वगैरह, ठीक है, piracy, fishing, drug trafficking, narcotics. तो ये जो तीन इशू हैं ना, ये अभी बहुत छोटे हैं, ये अभी बहुत छोटे हैं, बट आने वाले टाइम में ये कब बड़े हो जाएंगे पता भी नहीं चलेगा। इन तीनों चीज़ को अभी टैकल करना कंपैरेटिवली ईजी है ना, इसलिए गवर्नमेंट कुछ इनिशिएटिव्स लेगी कुछ अपनी फ्रेंडली कंट्रीज़ के साथ, ठीक है, उनको वेपन सप्लाई करेगी। अब वेपन्स में वो क्या-क्या वेपन्स होंगे, अलग-अलग टाइप की missile systems, light combat aircrafts, helicopters, multipurpose light transport aircrafts, warships, patrol vessels, gun systems, tanks, radars, military vehicles, electronic warfare system and other weapons, ठीक है। तो जो भी ऐसा कोई लिमिट सेट नहीं करी गई है और ना ही कोई अभी, अ, पोर्टफोलियो बना है। जस्ट गवर्नमेंट ने कहा है कि जो भी इनिशिएटिव लिया जाएगा जो वो पूरी सहमति से लिया जाएगा, ठीक है। बट जो भी हम डिसीजन लेंगे वो सिर्फ वन साइडेड नहीं होगा, ठीक है, वो बायलेटरल होगा, मतलब एक तरफ से डिसीजन नहीं लिया। जब हम तो वेपन्स कर देंगे एक्सपोर्ट, हम तो सप्लाई कर देंगे, बट साथ में कुछ कोलैबोरेशन के थ्रू इनिशिएटिव्स लिए जाएंगे। जैसे आपस में देखो, सिर्फ वे-, अगर वेपन्स की बात है तो वो तो सिर्फ इंडिया ही कर सकता है, ठीक है, इस रीजन में तो इंडिया ही इतना स्ट्रांग है, इतना ही पावरफुल है। बट इसके अलावा और भी कई सारी टेक्नोलॉजीज़ हैं और भी कई सारी चीज़ें हैं जो हम शेयर कर सकते हैं, कोलैबोरेट कर सकते हैं। जैसे क्या कहा, the a multipurpose effort for compilation, collation and sharing of surveillance data collected from diverse sources. That is sources क्या है वो, satellite, radar, planes, human intelligence. तो इन सब चीज़ों को हम कंपाइल कर सकते हैं, ठीक है। ये हमें इनिशिएटिव्स लेने होंगे, बायलेटरल इनिशिएटिव्स होंगे।
अब इनकी जो स्टेटमेंट है, जो इनकी क्लोजिंग स्टेटमेंट है, हम उस पर बात करेंगे। इन्होंने यूक्रेन और रशिया का कॉन्फ्लिक्ट देते हुए कहा है, Ukraine conflict showed how ripple effect. Ripple effect क्या होता है एक्चुअली? कि ओशन में होता है, ओशियन में क्या होता है, जब विंड चलती है ना तो धीरे धीरे अपना पानी अपना फ्लो बढ़ाता है, ठीक है, वो उसको कहते हैं रिपल इफेक्ट। धीरे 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 बढ़ाता है ये, और कब और कब ये बड़ी बड़ी वेव्स में कन्वर्ट जाता है वो हमें पता भी नहीं चलता। तो इस पूरे प्रोसेस को कहते हैं क्या, रिपल इफेक्ट। सो इन्होंने ये कहा है कि Ukraine conflict showed how ripple effect could affect energy and food security for vulnerable countries. Similarly, failing state pose a challenge to not only their region but also at world stage. दूसरा रीजन उन्होंने बताया, पहला तो इन्होंने यही बताया है कि रशिया यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट, दूसरा जो डेवलपिंग कंट्रीज और इवन अंडर डेवलप्ड कंट्रीज में जो इकोनॉमिक कोलैप्स आता है, जो उनके यहाँ पर फाइनेंशियल क्राइसिस आते हैं, उसकी वजह से सिर्फ उन्हीं का जो रीजन है सिर्फ उसी में ही प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलती है, इससे भी ज़्यादा आगे बढ़ के प्रॉब्लम देखने को मिलती है, वर्ल्ड स्टेज पर देखने को मिलती है, ठीक है। सिंस these state may act as a nursery of terrorism, piracy and trafficking. तो ये चीज़ तो देखी गई है कि अंडर डेवलप्ड कंट्री हो या डेवलपिंग कंट्री हो और जिनकी बहुत ज़्यादा इकोनॉमी डूबी हुई हो, करेंसी डूबी हुई हो, उन पर बहुत ज़्यादा लोन हो, तो वहाँ कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं जो उनके पूरा सिस्टम होता है, जो उनका एडमिनिस्ट्रेशन होता है, वो कमज़ोर होता है, जिसकी वजह से जो ड्रग ट्रैफिकिंग है, जो मैं कहूँगा ह्यूमन ट्रैफिकिंग है, ठीक है, जो टेररिज्म है, ठीक है, जो गन सप्लाईज हैं, वो बढ़ जाते हैं। तो कहीं ना कहीं इन देशों की वजह से ये प्रॉब्लम्स पूरे वर्ल्ड स्टेज पर देखी जाती है, फाइनेंशियली भी और जो इंटरनल सिक्योरिटी का इशू है उसके एस्पेक्ट पर भी। We believe that engaging with our partner countries through forums like this, like this allow us to appreciate each other's concern. ठीक है, ये इनका स्टेटमेंट है। तो काफ़ी अच्छा आर्टिकल था, पढ़ लेना आप इसको। Now the next is on page number 18 explained. अब हम बा-, अभी तो अभी हम ना Current Affairs की बात नहीं करेंगे, हम तीन news पढ़ने वाले हैं जो कि स्टैटिक पोर्शन से हैं, ठीक है। स्टैटिक पोर्शन की तीन news हैं। एक तो क्यूबन मिसाइल क्राइसिस आपको पता होगा बिटवीन रशिया एंड यूएस, वो क्या हुआ था, ठीक है, एक प्रॉब्लम क्रिएट हुई थी, वो बाय चांस प्रॉब्लम थी, इट्स नॉट इंटेंशनल प्रॉब्लम, ठीक है। वो एक क्यूबन मिसाइल क्राइसिस के बारे में बात करेंगे। फिर हम बात कर रहे होंगे missed chances on the border. तो बेसिकली ये इंडो चाइना कॉन्फ्लिक्ट की बात हुई है, इंडो चाइना कॉन्फ्लिक्ट की बात हुई है जवाहरलाल नेहरू के टाइम से लेकर अब तक के, ठीक है। और जो तीसरी news होगी वो होगी हमारे किससे, जीएस two, sorry G S one, G S one art and culture, art and culture से, ठीक है। तो इन तीनों को हम पढ़ रहे होंगे। तो शुरू करेंगे क्यूबन मिसाइल क्राइसिस से। नाउ क्यूबन मिसाइल क्राइसिस हुई थी 1962 में, 1962 में, और अब चल रहा है 2022। तो अब इसकी चर्चा कैसे आई है? तो रिसेंटली जो जो बाइडन है यूएस के प्रेसिडेंट, उन्होंने अपनी एक स्पीच में इस बात का जिक्र किया है जिस तरीके से जो यूक्रेन में, यूक्रेन में जो रशिया एग्रेशन दिखा रहा है और पॉसिबिलिटी है कि वो वहाँ पर न्यूक्लियर वेपन्स को भी डिप्लॉय कर दे, इसी तरीके से रशिया ने एक टाइम पर क्यूबा पे भी ऐसे ही डिप्लॉय करे थे। अब फ़र्क इतना था कि उसने ये यूक्रेन के खिलाफ करेगा और उस टाइम पर उसने क्यूबा के लिए करे थे। अब वो क्या था इस बारे में हम डिस्कस करेंगे। उन्होंने क्यूबन मिसाइल क्राइसिस के बारे में मेंशन किया है। सो नाउ हुआ क्या है, ये 1962 की बात है जिस टाइम पर ऑलरेडी यूएस और यूएसएसआर, उस टाइम पर रशिया नहीं था, यूएसएसआर, इनके बीच में कोल्ड वॉर ऑलरेडी चल रही थी 1962, ठीक है। ये 2-3 साल एक कोल्ड वॉर चली है, जिसमें कोल्ड वॉर बेसिकली होता है कि जिसमें इन्होंने डायरेक्टली इंगेज नहीं किया, जिसमें इन्होंने डायरेक्टली इंगेज नहीं किया, बट इन्होंने कहीं ना कहीं एक दूसरे के सामने कहीं ना कहीं स्टैंड ऑफ ज़रूर किया है इनडायरेक्टली। जैसे, जैसे हुआ था किसमें, टर्की में, अगर आपको याद हो, टर्की और इटली में, टर्की में और इटली में क्या हुआ था, यूएस ने कोल्ड वॉर के चलते ही यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने, यूएसए ने वहाँ पर क्या, वहाँ मिसाइल्स डिप्लॉय कर दी थी, टर्की में और इटली में मिसाइल्स डिप्लॉय कर दी थी। तो इस बात का एक तो बदला लिया था किसने, यूएसएसआर ने क्यूबा में डिप्लॉय करके, ठीक है। अब शुरुआत कैसे हुई थी इन सब चीज़ों की, जो कि newspaper मेंशन नहीं है, बिल्कुल स्टार्टिंग मेंशन नहीं है इसमें, जस्ट जो अक्टूबर 1962 से हुआ था वो मेंशन है। तो इसकी रूट्स क्या थी जो एक कोल्ड वॉर यहाँ पर हुई, एक्चुअली इस कोल्ड वॉर में जो यहाँ पर इतना बड़ा स्टैंड ऑफ हुआ उसका रीज़न क्या था? तो उसका रीज़न, उसका रीज़न था यूएसए का जो क्यूबा के ऊपर रूल था। तो हुआ क्या था कि क्यूबा में एक गवर्नमेंट थी, ठीक है, एक गवर्नमेंट थी, वो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट थी, बट होता क्या है, वो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट यूनाइटेड स्टेट्स के हिसाब से नहीं चलती है। वैसे अगर आप पूछो कि क्यूबा यूनाइटेड स्टेट्स में के आसपास है और कहाँ उसकी लोकेशन है, तो वो मैं आपको शो करता हूँ।
So here is the Cuba, ये है यूनाइटेड स्टेट्स और ये है क्यूबा, ठीक है। तो होता क्या है, यूनाइटेड स्टेट्स, जब यूनाइटेड स्टेट्स ये देखता है कि क्यूबा की जो करंट गवर्नमेंट है वो उनके अकॉर्डिंग नहीं चल रही है, तो वो क्या करते हैं, वहाँ पे एक रेवोल्यूशनरी होता है उसको सपोर्ट करते हैं, उसको सपोर्ट करते हैं। और जो तब की गवर्नमेंट होती है क्यूबा में, जो तब की गवर्नमेंट क्यूबा में होती है उसको क्या करते हैं, ओवरथ्रो करवा देते हैं अपने पर्सनल इंटरेस्ट के लिए, जो कि यूएस से करता आया है अलग अलग देशों में। तो ऐसे में क्या होता है, वहाँ पर एक डिक्टेटर आ जाता है। अब कुछ टाइम तो उसकी बढ़िया चलती है, यूएस गवर्नमेंट बढ़िया उससे रखती है, around fifty percent of the land, fifty percent of the land ये क्या यूएस ओन करता है क्यूबा की। यूएस के जो इन्वेस्टर्स होते हैं, यूएस की जो कंपनीज होती हैं, लैंडलॉर्ड्स जो होते हैं, वो वो क्या करते हैं, वो ओन करते हैं क्यूबा में। तो इतना क्यूबा का होता है कि उसकी सभी पॉलिसीज़ में, उसके सभी जो गवर्नमेंट डिसीजंस होते हैं उसमें यूनाइटेड स्टेट्स डायरेक्टली इंटरफेयर करता है, और उसको बुरा लगता है तो मना करता है गवर्नमेंट को कि आप ये नहीं करोगे, ठीक है। तो अब ऐसे में वो डिक्टेटर आता है, अब वो देखता है कुछ सालों तो पहले यूएस के हिसाब से चलता है, बट जब यूएस अपनी मनमानी करता है और उनकी बातें नहीं मानता तो वो कहीं ना कहीं यूएस को क्या करता है, यूएस से उनकी बात मानना बंद करना लगता है। कौन? ये देश, क्यूबा का जो डिक्टेटर होता है वो। तो ऐसे में यूएस क्या करता है, अपने फिर से दोबारा अपने इंटरेस्ट के लिए एक और रेवोल्यूशनरी को, जिसका नाम होता है फिडेल कास्ट्रो, फिडेल कास्ट्रो। तो फिडेल कास्ट्रो जो होता है, फिडेल कास्ट्रो वो उन उसको सपोर्ट करता है, ठीक है। वो फिर से एक रेवोल्यूशनरी को सपोर्ट करता है यूनाइटेड स्टेट्स, और वो फिर से तख्ता पलट कर देता है, और अब फिडेल कास्ट्रो बन जाता है वहाँ का नया डिक्टेटर। बट फिडेल कास्ट्रो जैसे ही वहाँ का डिक्टेटर बनता है, वो सारे आइडियाज़ चेंज करता है और यूएस को धोखा दे देता है। वो सारे कम्युनिस्ट आइडिया, क्या कम्युनिस्ट आइडिया ये वहाँ पे इम्प्लीमेंट करता है, सोशलिस्ट और कम्युनिस्ट आइडियाज़। और जो यूनाइटेड स्टेट्स है वो लिबरल आइडियाज़ पे चलता है। तो वो वहाँ पे ये इम्प्लीमेंट करता है, यूनाइटेड स्टेट्स की नहीं सुनता। और जो देखो कोल्ड वॉर जो हुई थी ना, वो सिर्फ कोल्ड वॉर जो भी कोल्ड वॉर हुई थी वो कहीं ना कहीं सिर्फ इस चीज़ को लेकर नहीं थी कि वॉर्स हैं और बॉर्डर कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, नहीं, वो कहीं ना कहीं आइडियोलॉजीज़ को लेकर भी हुई थी, ठीक है। आइडियोलॉजीज़ को लेकर भी वो हुई है। कैसे? दो मत बन बन गए थे, एक तो यूएस का और एक यूएसएसआर का, ठीक है। यूएस का था जो लिबरल कंट्रीज़ थी, ठीक है, जो डेमोक्रेटिक कंट्रीज़ थी, और यूएसएसआर का जो सोशलिस्ट कंट्रीज़ थी, जो कम्युनिस्ट कंट्रीज़ थी, ठीक है, कम्युनिज्म, ठीक है। तो इस तरीके से एक आ, क्या कहते हैं, डिवाइड हो रखे थे कंट्रीज़ और उनके एलाइज के, यूएस और यूएसएसआर के एलाइज के। नाउ होता क्या है क्यूबा में, अब ये जो गवर्नमेंट आती है ना आपकी, अब ये होती है कम्युनिस्ट आइडिया पर बेस्ड, ठीक है, कम्युनिस्ट गवर्नमेंट होती है, तो ये यूएस को पसंद नहीं आता। तो यूएस क्या करता है, डायरेक्टली इस पर अटैक करने की कोशिश करता है। डायरेक्टली वो क्या करता है, इस पर अटैक करने की कोशिश करता है क्यूबा पे। तो क्यूबा क्या करता है, यूएसएसआर से हेल्प माँगता है। अब उस टाइम पर जो यूएसएसआर के जो आ, क्या नाम है लीडर थे, वो थे निकिता खारकीव, ठीक है। अब ये निकिता क्या करते हैं, एक्चुअली ना यूएस ने ऐसा ही कुछ किया होता है किसमें, इटली में, जो कि एक क्या है, इटली। उस टाइम पर यूएसएसआर का डायरेक्ट बॉर्डर शेयर था इटली से, ठीक है, डायरेक्ट। अब तो रशिया है तो रशिया बट गया तो वो पीछे हो गया। उस टाइम पर डायरेक्टली रशिया और इटली का बॉर्डर था, ठीक है, और एक टर्की, टर्की के साथ भी बॉर्डर था। तो ऐसे थे कुछ मैप। तो ऐसे में क्या करता है यूनाइट क्या नाम है, यूएस इटली में और टर्की में वो न्यूक्लियर जो वेपन्स होते हैं वो डिप्लॉय करवा देता है। तो इसका बदला लेते हुए जो यूएसएसआर होता है वो क्या करता है क्यूबा में, वो भी अपने क्या भेज देता है, सबमरीन्स भेज देता है। वो अपने सबमरीन्स फ्रॉम यूरोप, यूरोप की तरफ से अपने सबमरीन्स क्यूबा में भेजने लगता है। और जो यूएस की एक सैटेलाइट होती है, जो यूएस की सैटेलाइट होती है वो इस चीज़ को देख लेती है कि जो है रशिया के कुछ वेपन्स डिप्लॉय हो रहे हैं क्यूबा में, ठीक है। अब इस चीज़ को देखते हुए यूएस क्या करता है, अपनी कई सारी जो है शिप्स क्यूबा के आसपास उनको लगा देता है। अपनी कई सारी शिप्स को क्यूबा के आसपास लगाकर वो लेटर लिखते हैं। क्या लिखते हैं, लेटर। और उस टाइम पर कौन थे यूएस के प्रेसिडेंट, यूएस के प्रेसिडेंट थे कैनेडी, ठीक है, कैनेडी। अब कैनेडी क्या करते हैं, वो लेटर लिखते हैं किसको, निकिता को। वो निकिता को लेटर लिखते हैं और कहते हैं कि जो यूएस है वो किसी भी तरीके का इंटरवेंशन जो है क्यूबा में न्यूक्लियर मिसाइल से वो उसको नहीं एक्सेप्ट करेगा और वो सीधा के सीधा स्टैंड ऑफ करेगा यूएसएसआर के सामने। तो इसके बदले यूएसएसआर क्या लिखता है कैनेडी को, यूएसएसआर लिखता है कैनेडी को, माने निकिता कैनेडी को लिखते हैं किसके ऊपर, दो चीज़ें कि ठीक है हम नहीं करेंगे, दो शर्तें। क्या है, दो शर्त। अब देखो कहीं ना कहीं जो कैनेडी थे, उस सॉरी जो निकिता थे, वो क्या चाहते थे, वो ये थोड़ी ना चाहते थे कि बेसिकली उनका मोटिव ये थोड़ी ना था कि हमें क्यूबा की हेल्प करनी है, उनका मोटिव था बदला लेना, जो इटली और टर्की में जो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने किया है उसका बदला लेना, इसलिए उन्होंने यहाँ डिप्लॉय करवाए थे अपनी सबमरीन्स। अब होता क्या है एंड में कि वो लेटर लिखते हैं और दो चीज़ लिखते हैं उसमें कि ठीक है हम मान जाएंगे, हम अपने जो जितनी भी सबमरीन्स हैं उनको वापस बुला लेंगे और न्यूक्लियर वेपन्स को भी अपने वहाँ से हटा लेंगे। हमारी दो शर्तें हैं। पहला तो आप इन फ्यूचर, आप इन फ्यूचर कभी भी इस कम्युनिस्ट कंट्री पर यानी कि क्यूबा पर, जो कि आज भी करंटली 2022 में भी एक कम्युनिस्ट कंट्री ही है, तो क्यूबा पर कभी भी अटैक नहीं करोगे, ठीक है, कभी भी अटैक और इन्वेजन नहीं करोगे। और दूसरा, दूसरा क्या है कि आप इटली और टर्की से, इटली और टर्की से जो आपने न्यूक्लियर वेपन्स डिप्लॉय कर रखे हैं वो आप वहाँ से क्या कर लोगे, डिसएंगेज कर लोगे, ठीक है, डिसएंगेज कर लोगे। तो इस बात में क्या होता है, मीटिंग होती है किसकी, मीटिंग किसकी होती है, यूएसएसआर के एक एम्बेसडर की और यूनाइटेड स्टेट्स के एक डिप्लोमेट की। एक सीक्रेट मीटिंग होती है और उसमें वो एक्सेप्ट कर लेते हैं इन सभी बातों को। और इस बात के लिए जो ये सब पूरा हुआ कि जो इनके सामने सीधा सीधा स्टैंड ऑफ हुआ कि यहाँ पर शिप्स खड़ी थी यूनाइटेड स्टेट्स की और वहीं पर उनकी सबमरीन्स और शिप्स भी आ गई, ठीक है, यूएस के एयरक्राफ्ट्स भी थे। इन सब चीज़ों के बावजूद वहाँ कुछ हुआ नहीं। तो इसकी, इसको काफ़ी कहा जाता है कि कैनेडी की वजह से हुआ है कि ये सारी प्रॉब्लम क्रिएट ना हुई, उनको अप्रिशिएट किया जाता है इस चीज़ के लिए कैनेडी को, ठीक है। नाउ होता क्या है फिर उसके बाद जब ये साइन हो जाता है उनके बीच में, और ये चीज़ यूनाइटेड स्टेट्स में भी जाती है, वो सॉरी यूनाइटेड नेशंस में, ठीक है, वहाँ भी जाती है ये चीज़, बट बाद में क्या होता है वो उनके बीच में साइन हो जाता है और उसके बाद यूएसएसआर क्या करने लगता है, जो उसकी सबमरीन्स होती हैं ना, वो उनसे जो भी वेपन्स होता है उनमें रखवा के वेपन्स को वो वहाँ से वापस जा रहा जाता है, ठीक है। बट रास्ते में क्या हो जाता है, वहाँ पर जिस टाइम पर वो लेकर जा रहे होते हैं तो एक शिप में जो एक किसका यूएसएसआर का जो शिप था उसमें से एक वेपन, अब वो थैंक गॉड वो न्यूक्लियर वेपन नहीं था, बट एक जो मिसाइल होती है ना वो लॉन्च हो जाती है गलती से, और जो यूएस के ए, क्या नाम है स्पेस क्राफ्ट होते हैं, जो उनके एयरक्राफ्ट होते हैं, उनको जाकर हिट करती है और एक एयरक्राफ्ट वो वहाँ पर क्या हो जाता है, ब्लास्ट हो जाता है। इस बात में जो यूएस गवर्नमेंट है काफ़ी क्रिटिसाइज़ भी करती है यूएसएसआर की गवर्नमेंट को कि आपने हैंडलिंग अच्छे से नहीं करी, लापरवाही करी है। बट प्रॉब्लम इससे नहीं होती, प्रॉब्लम इससे होती है कि जब वो ब्लास्ट होता है तो वो ओशियन में जाके गिरता है, और ओशियन में जो होती हैं क्यूबा के अराउंड जो डिसएंगेज कर रही होती हैं वो होती हैं यूएसएसआर की सबमरीन्स।
ठीक है, वो यूएसएसआर की सबमरीन्स होती हैं और उनका कनेक्शन यूएसएसआर से, जो यूएसएसआर की गवर्नमेंट है, उससे टूट चुका होता है। किस वजह से? इसके ब्लास्ट होने की वजह से। तो उन सबमरीन्स को क्या लगता है, बेसिकली एक सबमरीन को जिसमें तीन लोग थे, जिसमें तीन आर्मी ऑफिसर्स थे, जिसमें तीन नेवी ऑफिसर्स थे, उसको हिट करती हैं और उनको ऐसा लगता है, हिट नहीं करती एक्चुअली, उनके आसपास ही ब्लास्ट होती हैं और एक शॉक वेव उनको लगती है सबमरीन को। तो उनको उस टाइम पर ऐसा लगता है कि न्यूक्लियर वेपन का इस्तेमाल हुआ है और उन पर एक न्यूक्लियर अटैक हुआ है। उनको सिंसियरली ये लगता है कि उनके ऊपर न्यूक्लियर अटैक हुआ है। तो अकॉर्डिंग टू द ऑर्डर्स अगर उन पर कोई अटैक होता है न्यूक्लियर तो उनको भी अटैक करना था। तो इसलिए वो क्या करती हैं, अपने ये सबमरीन अपने न्यूक्लियर वेपन्स को डिप्लॉय कर देती हैं, उनको रेडी कर देती हैं फायर के लिए। मतलब देखो सारे क्या हो गए, सारे के सारे एग्रीमेंट्स हो गए, वॉर ख़त्म हो गई, डिसएंगेजमेंट शुरू हो गई, सब एग्री हो गए, बट उसके बाद भी ऐसी एक प्रॉब्लम क्रिएट हो गई कि जहाँ पर misconfusion, just because of the misconfusion एक सबमरीन न्यूक्लियर वॉर करने ही वाली थी, बट तीन में से एक मेंबर होता है जो इन सबको रोक देता है, समझाता है कि नहीं हमारे पास ऑर्डर नहीं है, हमें यहाँ से चलना चाहिए और अगर न्यूक्लियर अटैक होता है तो वो हमें ऑर्डर मिल जाएंगे और हम दोबारा आ जाएंगे, पहले कनेक्शन हो जाए। बस वहाँ पर ये न्यूक्लियर वॉर होते होते रुकी और वो जब वहाँ से दूर गए और उनका कनेक्शन यूएसएसआर से जुड़ गया वापस से, तो वो वहाँ पर दोबारा उनको कांटेक्ट करते हैं और पूछते हैं कि क्या न्यूक्लियर अटैक हुआ, तो वहाँ यूएसएसआर मना करता है और उनको वापस आने के लिए कहता है। तो ये था पूरा क्यूबन मिसाइल क्राइसिस कि जहाँ पर वो जो मिसाइल थी यूएसएसआर की, जो यूएसएसआर की मिसाइल थी वो कितना कुछ क्रिएट करने वाली थी इस रीजन में, ठीक है। तो ये पूरा था क्या क्यूबन मिसाइल क्राइसिस, कितना 1962, ठीक है, ओके। और इससे कंपेयर करते हुए जो जो क्या नाम है, जो बाइडन है, उन्होंने इसी बात को दोबारा दोहराया है कि कुछ ऐसी प्रॉब्लम ना हो जाए कि Putin's possible use of nukes, माने न्यूक्लियर वेपन्स इन यूक्रेन, तो फिर से दोबारा एक स्टैंड ऑफ हो जाए यूएस और यूएसएसआर के बीच, जो कि एक टाइम पर कह सकते हैं वर्ल्ड वॉर थ्री जिससे होने वाला था, वर्ल्ड वॉर थ्री जिसकी वजह से होने वाला था, वो दोबारा ऐसा कोई स्टैंड ऑफ सेट ना हो जाए, ठीक है। तो एक क्यूबन मिसाइल क्राइसिस बताने का मोटिव था एट द एंड, इनके जो बाइडन के अपने पर्सनल व्यूज़ नहीं, ठीक है। Now the next, missed chances on the border, तो ये इंडो चाइना से रिलेटेड है, इसके ऊपर हम डिस्कस कर रहे होंगे। हम एकदम से इसके ऊपर बात कर क्यों रहे हैं, आज ये टॉपिक आया कैसे है? वो आया है 1962 की वजह से, क्योंकि ये वही सेम ईयर है जिस दिन ये क्यूबन मिसाइल क्राइसिस हुए, जिस साल ये क्यूबन मिसाइल क्राइसिस हुए। तो आइए समझते हैं डिटेल में इंडिया चाइना के एलएसी बॉर्डर के कॉन्फ्लिक्ट को।
तो ये कॉन्फ्लिक्ट कोई 1962 में शुरू नहीं हुआ था, ये कॉन्फ्लिक्ट शुरू हुआ है ब्रिटिश राज के टाइम से, जब ब्रिटिश एम्पायर ने इंडिया के दो रीजन, इंडिया के दो रीजन, पहला अक्साई चीन और दूसरा अरुणाचल प्रदेश, इन दोनों रीजन को जो तिब्बत था तब का इंडिपेंडेंट तिब्बत, तब का इंडिपेंडेंट तिब्बत, उससे इसके बॉर्डर की डील करी थी। होता क्या है, जब ब्रिटिश रूल होता है इंडिया में तो ब्रिटिश का मैप कुछ इस तरीके का होता है। उसमें ब्रिटिश इंडिया की टेरिटरी जिस टाइम पर इंडिपेंडेंस इंडिया का डिक्लेयर होना था, उस टाइम पर ब्रिटिश को इंडिया का मैप, पाकिस्तान का ईस्ट और वेस्ट, इनका मैप एक बनाकर जाना था। तो इस सिचुएशन में होता क्या है कि वो तिब्बत के साथ डील करते हैं। वो क्या करते हैं, तिब्बत के साथ डील करते हैं। और इस डील में तिब्बत जो यहाँ से और यहाँ तक फैला हुआ एक रीजन था, वो यहाँ पर एक ये डिसाइड करते हैं मैप। उसके बाद चाइना इसके खिलाफ प्रोटेस्ट करता है और कहता है कि तिब्बत जो है ये कोई अलग नेशन नहीं है, it is a part of China, क्योंकि चाइना शुरू से ही तिब्बत को अपना पार्ट क्लेम करता है। तो कहता है कि ये जो है तिब्बत, ये चाइना का ही पार्ट है और तिब्बत कुछ नहीं होता, कोई ऑटोनॉमस गवर्नमेंट नहीं है तिब्बत में कि वो डिसाइड कर ले कि ये पार्ट जो है इसका नहीं है, ठीक है। तो हम इसको नहीं मानते, हम मानेंगे इस पोर्शन को, हम मानेंगे इस पोर्शन को। बट उस टाइम के जो रूलर्स थे वो ये कहते हैं कि इस पोर्शन को एटलीस्ट माना जाए और उसके बाद पूरे इस रीजन के लिए जो है एक रेजोल्यूशन लाया जाए, बट अभी जो बॉर्डर सेट किया जाए वो अभी के लिए ये किया जाए। बट ये चीज़ नहीं चलती और इंडिया और तिब्बत की डील हो जाती है जो चाइना को पसंद नहीं आती। देन लेटर ऑन चाइना क्या करता है, वो नाइनटीन नाइनटीन सिक्सटी टू में वो इंडिया को बिना किसी वारंट के, बिना किसी मैसेज के वो इंडिया पे अटैक करता है टू फ्रंट। क्या करता है, दो जगह अटैक करता है, एक तो अरुणाचल प्रदेश, ठीक है, और दूसरा दूसरी जगह थी अक्साई चीन, और वो इन दोनों में कामयाब होता है। अब इसके रीजंस क्या थे? एक तो रीज़न था डिप्लोमेटिक, कि इंडिया जो था ना, इंडिया वो पीसफुल रेजोल्यूशन चाहता था। उस टाइम के जो प्राइम मिनिस्टर थे जवाहरलाल नेहरू, तो जवाहरलाल नेहरू पीसफुली चाहते थे, जबकि चाइना ऐसा नहीं था। वो चाहते थे कि चाइना हमारा पड़ोसी है और बाकी पड़ोसियों की तरह पाकिस्तान के साथ तो यस रिलेशन ख़राब थे, बट बाकी अगर देखा जाए तो उस टाइम पर देखा जाए तो नेपाल था, भूटान था, ठीक है, ये श्रीलंका, और भूटान की तो शुरू से आर्मी भी नहीं है। भूटान की आर्मी को इंडिया ही हैंडल करता है, भूटान की आर्मी इंडियन आर्मी ही है, ठीक है। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए क्या हुआ, एक गवर्नमेंट ने मिस इंटरप्रिटेट किया, ठीक है, मिस इंटरप्रिटेट किया किसको, चाइना को, चाइना की आर्मी को, पीएलए को, और उन्होंने अटैक कर दिया दोनों तरफ। एक रीज़न तो हमारा हारने का ये था क्योंकि चाइना पूरा पूरा सक्सेसफुल हुआ है, आज चाइना के पास ये दोनों टेरिटरी अच्छे से हैं, ठीक है। एक तो रीज़न ये था डिप्लोमेटिकल, और दूसरा रीज़न इंडिया के हारने का ये था कि इंडिया के पास उतनी अच्छी मिलिट्री नहीं थी, ठीक है, इंडिया के पास उतनी अच्छी मिलिट्री नहीं थी और ना ही उसे किसी देश ने उस टाइम पर सपोर्ट किया था, ठीक है। ये जो पूरी वॉर चली थी वो 20 october से 21 नवंबर तक चली थी, और इस पूरे एक महीने में 20 october से 20 नवंबर 1962, इस पूरे महीने किसी भी देश ने ना यूएस, ना यूएसएसआर और ना ही किसी और देश ने इंडिया को सपोर्ट किया, इंडिया को बैक किया, इसलिए इंडिया हार गया, ठीक है। तो ये था पूरा कॉन्फ्लिक्ट इंडो, इंडो चाइना या सिनो इंडिया वॉर का। और ये जो प्रॉब्लम है, जो कॉन्फ्लिक्ट है, जो कॉन्फ्लिक्ट है किसकी, इंडोर इंडिया और चाइना की, ये आज तक कहीं ना कहीं देखी जाती है, नोकझोंक कहीं ना कहीं देखी जाती है, ठीक है। बट अभी डिसंगेजमेंट हुए हैं तो इसके ऊपर देखते हैं अभी क्या एंड में आएगा, क्या चलेगा। तो अगर पीसफुली कुछ हो जाता है तो अच्छी बात है। एट द एंड एशिया की जो दो सबसे बड़ी पावर्स हैं उनके बीच में जो एक सबसे बड़ा जो कॉन्फ्लिक्ट है वो ख़त्म हो जाएगा। बट आज भी अगर कुछ कुछ देखा जाए तो कहीं कहीं ऐसी चीज़ें चलती हैं आजकल, कहीं ना कहीं इनके बीच में ये सब चीज़ें देखी जाती हैं कि आज भी कॉन्फ्लिक्ट है। जैसे अभी ये रिसेंटली न्यूज़ निकल कर आई है यूएन से that China block proposal by India, China blocked proposal by India US at UN to blacklist LET China Hafiz Saeed son. तो कुछ टाइम से चाइना क्या कर रहा है ना, जो यूएस और इंडिया के, जो यूएस और इंडिया जो भी टेररिस्ट के नाम सजेस्ट करते हैं मोस्ट वांटेड के लिए, वो उसमें क्या कर देता है, वीटो कर देता है। वो क्या कर देता है, वीटो, क्योंकि चाइना उन पांच में से एक परमानेंट मेंबर है, पांच में से एक परमानेंट मेंबर है, और वो लश्कर ताली, तालिबान, लश्कर तालिबान को सपोर्ट कर देता है, ठीक है। किस रीजंस की वजह से, एक तो यही कि इंडिया को थोड़ी सहूलियत मिलेगी इस वजह से कर देता है, और दूसरा कारण है पाकिस्तान के उससे टाइज, और पाकिस्तान एक टेरर स्पॉन्सर नेशन है, ठीक है। और प्रॉब्लम यह है कि ये चीज़ चाइना की बढ़ती जा रही है कि चाइना जो भी पाकिस्तान स्पॉन्सर्ड टेररिस्ट हैं उनके लिए या तो वीटो करता है, या किसी भी सेक्शन के जो यूनाइटेड नेशन की जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसके सेक्शन के जो यूनाइटेड नेशन के लॉज हैं उसके सेक्शन के अकॉर्डिंग उसमें जो क्या कर देता है वो कहीं ना कहीं उसके प्रपोजल्स को ब्लॉक कर देता है। तो ये चीज़ चाइना की बढ़ती जा रही है और ये दिखाता है रिलेशन इंडिया के साथ।
चाइना के। और इंडिया के साथ तो चाइना के ऐसे रिलेशंस हैं ही, साथ ही साथ यूएस के भी हैं। और इसके ऊपर एक और न्यूज़ है, वो देखिएगा। तो रिसेंटली यूएस ने चाइना पर कुछ सैंक्शंस लगाए हैं उसकी सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री पर। अब ये सैंक्शंस कैसे हैं, किस तरीके से हैं, इसके बारे में हम डिस्कस कर रहे होंगे। तो बेसिकली यूएस ने जो है टैक्स इंक्रीज़ किया है, टैक्स जो है इंक्रीज़ किया है चाइनीज़ सेमीकंडक्टर कंपनीज़ के लिए, ठीक है। और टैक्स के अलावा जो अदर सब्सिडीज़, जो बाकी जो भी सेम, क्योंकि सेमीकंडक्टर का ना टाइम है और इस टाइम पर जिसने इस मार्केट को कैप्चर कर लिया वो बहुत बड़ी बात है। तो एक रेस लगी पड़ी है दुनिया भर में, तो इसलिए यूएस गवर्नमेंट, जैसे इंडिया की गवर्नमेंट दे रही है वैसे यूएस गवर्नमेंट ने भी सब्सिडीज़ प्रोवाइड करा रखी हैं सेमीकंडक्टर कंपनीज़ को। तो यूएस गवर्नमेंट ने वो सब्सिडीज़ जो मिल रही थी वो सिर्फ चाइना चाइना की और किसी की नहीं, सिर्फ चाइना की कंपनीज़ की वो क्या कर ली है, वहाँ से फैच कर ली हैं सब्सिडीज़। तो सब्सिडीज़ जो हैं वो उनकी कम कर दी हैं और जो उनके टैक्स हैं वो बढ़ा दिए हैं किसने, यू यूएस ने। तो अब बेसिकली इस पर बात हो रही है कि इसके ना पांच चीज़ें, इसके ऊपर पांच पॉइंट हैं जो इस पूरा editorial में डिस्कस करे गए हैं, वो मैं आपसे शॉर्ट मैच डिस्कस करूंगा। नाउ वो पांच पॉइंट्स क्या हैं। पहला, तो पहला है कि कॉम्पिटिटिवनेस, जो कॉम्पिटिटिवनेस है वो इंक्रीज करेगा। अभी हमने डिस्कस किया है एक आध मिनट पहले ही कि कैसे कोल्ड वॉर किस तरीके से बढ़ा, जो कोल्ड वॉर था वो किस तरीके से बढ़ा, धीरे धीरे बढ़ा और देखते देखते पता ही नहीं चला कब एक इतनी बड़ी वॉर में और न्यूक्लियर वॉर तक बनने की उस पर चला गया वो, ठीक है। तो इस सिचुएशन तक ये बात पहुंच सकती है, एक कॉम्पिटिटिवनेस ही इंक्रीज करेगा अगर यूएस ऐसे जो है स्टेप्स लेता है, क्योंकि फिर चाइना भी नहीं रुकेगा ना ऐसे स्टेप्स लेने में। दूसरी चीज़ आती है राइवलरी, ठीक है। देखो कॉम्पिटिटिवनेस एक अलग चीज़ है, राइवलरी एक अलग चीज़ है। ये जो राइवलरी है ना, ये कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना और यूएस गवर्नमेंट के बीच बढ़ती जा रही है। रिसेंटली यूएस गवर्नमेंट ने, जो कि जो बाइडन के अंडर आती है, उन्होंने अपना एक डॉक्यूमेंट शेयर किया था एनएसएस, जो कि हर लीडर यूएस का हर लीडर शेयर करता है, क्या, नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी। ये मैंने डिस्कस भी किया था अपने प्रीवियस लेक्चर्स में एनएसएस के बारे में। हमने एडिटोरियल्स कवर करे हैं, आर्टिकल्स कवर करे हैं, लोगों की स्टेटमेंट्स इसके ऊपर कवर करी हैं। कम्युनिस्ट पार्टी जो है CPC, communist party of China, उनकी क्या इसके ऊपर टिप्पणी हमने वो भी डिस्कस करी थी, ठीक है, अपने ट्वेंटियथ नेशनल कांग्रेस में, याद होगा अगर आपको, ठीक है। तो उसमें चाइना की भी टिप्पणी थी। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए ना बहुत ज़्यादा यूएस की तरफ से जो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना है ना, उसको बहुत गलत जेस्चर्स दिए जा रहे हैं, ठीक है। और ये चीज़ सही नहीं है, और ख़ास करके जब ट्वेंटियथ नेशनल कांग्रेस आई है और एक हिस्टोरिक मूवमेंट हुआ है कि थर्ड टाइम कोई पहली बार चाइना का प्रेसिडेंट बनने जा रहा है, शी जिनपिंग, ठीक है। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए यूएस का ये स्टेप एक बहुत ही ज़्यादा रूड दिखाया जा रहा है, तो कहीं ना कहीं ये राइवेलरी उनके बीच में क्रिएट करेगा, ठीक है। जो तीसरा पॉइंट आता है, मुझे ऐसा लगता है तीसरा पॉइंट, और जो कि बहुत ही जेन्युइन है और जो मेरे दिमाग में भी आया था ये editorial पढ़ने से पहले, कि जो ग्लोबल सप्लाई चेन है, ग्लोबल सप्लाई चेन, अब देखो कैसे ये बहुत ज़्यादा हर्ट होएगी, ग्लोबल सप्लाई चेन बहुत हर्ट होएगी, और ये होती है। जैसे जब आर्टिकल 370, आर्टिकल 370 इंडियन गवर्नमेंट ने हटाया, ठीक है, उसको क्या किया, एबॉलिश किया था, तो क्या करा था उसके रिस्पॉन्स में पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने क्या किया, इंडिया पर ढेरों सारे सैंक्शंस लगा दिए। अब वो सैंक्शंस क्या थे, वो डायरेक्टली ट्रेड बंद के थे। भाई ये जो सैंक्शंस हैं ना जिसके बारे में अभी हम डिस्कस कर रहे हैं, ये वाले सैंक्शंस, ये तो एटलीस्ट कम से कम ये टैक्स के और सब्सिडीज से रिलेटेड हैं, ठीक है, अपनी सर्विसेज बंद करने से और स्टार्ट करने से रिलेटेड हैं। बट ये वाले जो सैंक्शंस थे ना जो पाकिस्तान ने लगाए, ये डायरेक्टली उन्होंने क्या किया, उन्होंने पूरा का पूरा पूरा का पूरा बंद कर दिया ट्रेड। किसके साथ, इंडिया के साथ पूरा ट्रेड ही बंद कर दिया था उन्होंने, ठीक है। ना इसके ऊपर ये डिस्कशन आया है कि जो हालत पाकिस्तान की हुई, अब मैं ये नहीं कह रहा हूँ वो यूएस की होएगी, पाकिस्तान की हालत इसलिए हुई थी क्योंकि उसकी सप्लाई चेन ख़राब हो गई थी। क्या होने लगा, जो प्रोडक्ट, जो भी प्रोडक्ट इंडिया से डायरेक्ट पाकिस्तान जाते थे, जो भी प्रोडक्ट इंडिया से डायरेक्ट पाकिस्तान जाते थे, वो अब कहाँ जाने लगे, वो पहले अरब कंट्रीज़ में जाने लगे, अफ़गानिस्तान जाने लगे, ठीक है, और उसके बाद पाकिस्तान जाने लगे, जिसकी कॉस्ट ज़्यादा बढ़ गई। और कहीं ना कहीं ये क्या हुआ, ये सप्लाई चेन ख़राब हो गई। तो पाकिस्तान तो छोटी कंट्री है कि सिर्फ उस पर ही फ़र्क पड़ा इन चीज़ों को लेकर। मैं ये नहीं कह रहा हूँ जो पाकिस्तान में इकोनॉमिक क्राइसिस आए हुए हैं वो सिर्फ इस इन सैंक्शंस की वजह से आए हुए हैं जो पाकिस्तान ने लगाए, बल्कि और भी कई सारे कारण हैं, बट उनमें से एक कारण ये भी है कि उसने सैंक्शन लगाए इंडिया पे। तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो ये सप्लाई चेन बहुत ज़्यादा ग्लोबल सप्लाई चेन हर्ट होएगी अब यूएस की। देखो अभी तक तो पाकिस्तान की सप्लाई चेन हर्ट हुई थी, बट अब होएगी ग्लोबल सप्लाई चेन हर्ट, ठीक है। क्यों? क्योंकि यूएस एक सेंटर है दुनिया भर के ट्रेड का, ठीक है। और जो फोर्थ पॉइंट है वो है क्लाइमेटिक चेंज को लेते हुए। क्या है? Climate change.
अभी जो क्लाइमेटिक चेंज है, अगर कभी भी फ्रंट में खड़े होते हैं ये एक दूसरे के, यूएस आर्मी, यूएस आर्मी और पीएलए, ठीक है, अगर ये दोनों चाइना की आर्मी और यूएस की आर्मी, पीएलए और क्या यूएस आर्मी, अगर ये दोनों फ्रंट पे खड़े होते हैं और ये बहुत ज़्यादा एक मैं कह सकता हूँ बहुत बड़ी और दुनिया की सबसे one of the finest militaries अगर ये दो के सामने एक दूसरे के सामने खड़ी होएंगी और ऐसे ऐसे वेपन्स यूज़ करेंगी तो क्लाइमेटिक प्रॉब्लम आएगी, जो कि देखो लोग ना इतना सीरियस लेते नहीं है क्लाइमेटिक प्रॉब्लम को, बट ये एक बहुत बड़ा फैक्टर है, बहुत बड़ा, ठीक है। और अब मैं पांचवा, जो कि पता नहीं क्यों यूएस किस घमंड में रहता है और सिर्फ चाइना को लेकर नहीं हर देश को लेकर यूएस का यही स्टांस है, वो है स्ट्रेटेजिक कॉन्सिक्वेंसेस। क्या स्ट्रेटेजिक कॉन्सिक्वेंसेस? अब देखो जो अभी रिसेंटली यूरोप के साथ हुआ है, ठीक है, जो आ, क्या करा यूनाइटेड स्टेट्स ने सैंक्शन लगा दिए किस पे, रशिया पर। उन्होंने क्या किया, रशिया पे उन्होंने सैंक्शंस लगा दिए। अब सैंक्शन लगा के हुआ क्या, एक बात बताओ, प्रॉब्लम एट द एंड किस पे आई, यूरोप पे आई। यूरोप की इस टाइम हालत बहुत बुरी है सिंसियरली। यूरोप में बहुत ज़्यादा क्राइसिस आए हुए हैं, एनर्जी क्राइसिस है, उनके स्टॉक्स ख़त्म हो रखे हैं, ठीक है, उनके पास पैसे नहीं है लिटरली सब्सिडीज़ प्रोवाइड कराने के गैस के लिए, और गैस के तो आसमान सब जो प्राइसेस हैं आसमान छू रहे हैं, ऑयल के प्राइसेस बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं उनके। तो इन सब चीज़ों का इफ ये क्यों आया, ये सैंक्शंस की वजह से आया, जो किस पे लगाए गए, जो रशिया पे लगाए गए। अब रशिया की इकोनॉमी डाउन हुई है, बट रशिया को कोई फ़र्क नहीं पड़ा इन चीज़ों से। रशिया जहाँ पर ऑयल सप्लाई, गैस सप्लाई करता था यूरोप को, वही सप्लाई कर रहा है, पंद्रह परसेंट कट कर दिया उल्टा, और, और प्राइसेस बहुत ज़्यादा बढ़ा दिए हैं। और वो जो पंद्रह परसेंट कट करी थी उसकी पूर्ति वो कहाँ पे पूरी कर रहा है, अरब कंट्रीज़ में पूरी कर रहा है। अभी रिसेंटली ये चीज़ आई भी थी सामने कि रशिया ने जो एससीओ की समिट हुई थी, ठीक है, शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन की उज़्बेकिस्तान में, तो वहाँ पर पाकिस्तान से मीटिंग के दौरान जो रशिया के प्राइम मिनिस्टर हैं व्लादिमीर पुतिन, उन्होंने शहबाज शरीफ जो कि पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर हैं उनसे बोल भी दिया कि जो अफ़गानिस्तान की प्रॉब्लम जल्दी सॉल्व करते हैं क्योंकि हमें वहाँ से गैस को पाकिस्तान तक सप्लाई कराना है। तो वो गैस की एक पाइपलाइन बिछाना चाहते हैं फ्रॉम रशिया टू इंडिया। अब देखो आप कितना बड़ा उनका प्रोजेक्ट और ज़्यादा उभर के आ गया है सैंक्शंस की वजह से, उनकी करेंसी और स्ट्रांग हो गई है रशिया की। तो सैंक्शंस की वजह से रशिया पे इतना फ़र्क नहीं पड़ा, किस पे फ़र्क पड़ा, बाकी देशों पर ग्लोबली। मैं कहूँगा हम पर भी फ़र्क पड़ रहा है, हर चीज़ के दाम बढ़े हुए हैं, ठीक है। जब एक चीज़ के दाम बढ़ते हैं तो ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ उसी के बढ़ रहे हैं, उससे रिलेटेड दस चीज़ें और होती हैं। अगर ऑयल के दाम बढ़े हैं ना तो और चीज़ों के बढ़ेंगे। सनफ्लावर ऑयल जो कि कहा जाता था यूक्रेन, उसका लीडिंग प्रोड्यूसर है दुनिया में सनफ्लावर का, और सनफ्लावर ऑयल कहीं ना कहीं यूक्रेन से ही आता था दुनिया भर में। तो जब ये सारी प्रॉब्लम्स हुई तो वो सारा ठप पड़ गया, ठीक है। गैस को देखा जाए वो रुक गया। तो ऐसी और कई सारी चीज़ें हैं जो इस वॉर की वजह से प्रॉब्लमेटिक हुई। और सबसे ज़्यादा किसकी वजह से, जो यूनाइटेड स्टेट्स ने सैंक्शन लगाए। क्यों? वो स्ट्रेटेजिक कॉन्सिक्वेंसेस नहीं देखता कि आगे कॉन्सिक्वेंसेस क्या हो सकते हैं, यूएस वो नहीं देखता, पता नहीं यूएस के अंदर क्या है। तो अगर और ज़्यादा सैंक्शंस चाइना पर लगाए गए, अभी तो ऐसा नहीं कि ज़्यादा छोटे सैंक्शंस हैं, बट सैंक्शंस हैं, और अगर और लगाए गए ना तो चाइना कोई कमज़ोर नहीं है, चाइना भी दूसरा रशिया है, पलट के वार करेगा वो भी, ठीक है। कोल्ड वॉर जैसी स्थिति आएगी, राइवलरी आएगी, हर चीज़ में ये भी लड़ेंगे, ठीक है। क्लाइमेटिक चेंज हो सकता है, आर्मी अगर एकदम फ्रंट पे आती है तो वॉर हो सकती है, ग्लोबल सप्लाई चेन में प्रॉब्लम हो सकती है बहुत ज़्यादा। चाइना कोई छोटा मोटा देश नहीं है, ना ही यूएस कोई छोटा मोटा देश है, दोनों के ग्लोबल चेन में प्रॉब्लम आएगी। और ऐसी स्ट्रेटेजिक कॉन्सिक्वेंसेज, यूएस ने किसी छोटे मोटे देश पे सैंक्शंस नहीं लगाए हैं, कोई ये वेनेजुएला नहीं है, चाइना एक बहुत बड़ा मेजर पार्टनर है, रशिया भी था दुनिया भर के ट्रेड का, तो वहाँ पे प्रॉब्लम आएगी, दुनिया भर को प्रॉब्लम आएगी। तो इसके ऊपर इतना ही था, तो आज के लिए इतना ही है। और रही बात जो इसके साथ दे रखा है, इसके ऊपर हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। तो अब बढ़ते हैं आज के क्वेश्चन के आंसर पे। तो वापस आते हैं अपने सवाल पर। तो this year I F is celebrating its dash anniversary. कितने, कौन से साल की एनिवर्सरी? हंड्रेड, नाइन्टीएथ, फिफ्टीएथ और वन फिफ्टीएथ। तो इसका सही आंसर है नाइन्टीएथ। तो I F, Indian Air Force, Indian Air Force is celebrating its ninetieth anniversary, ठीक है। थैंक यू. लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। शुभ गोयल साइनिंग ऑफ।